I want to cut across to Vinesh Phogat as well as Bajrang Punia, who are joining us uh, live exclusively right now. Vinesh, आपने सुना होगा अभी हमारे साथ भाजपा के M P Brij Bhushan Sharan जुड़े थे। वो साफ साफ कह रहे हैं विनेश कि एक आप लोगों का पूरा स्टैंड बदला है चार महीनों में। शुरू आपने कुछ और से किया था कि बृजभूषण अपने रेसलिंग फेडरेशन के अध्यक्ष से इस्तीफा दें, फिर आप सेक्सुअल हरासमेंट का एंगल ले आए, अब आप अरेस्ट की डिमांड कर रहे हैं। पर बृजभूषण शरण कह रहे हैं अगर वो आज इस्तीफा दे दे और वो हमारे चैनल को आके दे देंगे, आप लोग उठ जाएंगे, जंतर मंतर छोड़ देंगे? ये सवाल है विनेश।
हम हमने आज जो बोला है, हमने सिर्फ रेसलिंग फेडरेशन से इस्तीफा नहीं, इनका तो कार्यकाल खत्म हो चुका है रेसलिंग फेडरेशन का, तो हमें इस्तीफा चाहिए सांसद पद से। और पहले भी हमारी यही मांग थी, जब हम सबसे पहली बार आए थे हमने पूरे देश के सामने बोला था, मीडिया के सामने बोला था कि इन्होंने लड़कियों का यौन शोषण किया है। लेकिन हम इस गंदगी में नहीं घुसना चाहते थे। हमें पता है कि हम एफ I R दर्ज करेंगे, उसके बाद पुलिस में जाएंगे, बहुत लंबा सिस्टम है, हम उस दलदल में नहीं घुसना चाहते थे। लेकिन हमने बोला कि हमें इस आदमी से बचा लो, लड़कियों को बचा लो, इसको कैसे भी यहाँ से हटा दो प्लीज। हमने इतनी रिक्वेस्ट की। फिर कमेटी के सामने गए, कमेटी के सामने हमने जो बात एक्सेप्ट की थी, उन्होंने बोला था कि हम फाइंडिंग देखेंगे कमेटी की, उसके बाद में हम खुद एफ I R करवाएंगे। फिर से मैं आपको रिपीट करी, उन्होंने बोला था कि आप कमेटी के सामने आइए, हम फाइंडिंग देखेंगे, अगर कुछ भी हमें फाइंडिंग मिलता है सेक्सुअल हरासमेंट के ऊपर, हम खुद एफ I R करवाएंगे। इस चीज पे हम सहमत हुए थे। ये निर्दोष है, ये इसके ऊपर सहमत नहीं हुए थे कि इनको रेसलिंग से भगा दो। हम तब भी इसी बात पे थे कि हमें न्याय मिले। और अभी इतना उन्होंने हमारी हर एक लड़की की बात आउट कर दी। हम क्योंकि हम ऐसे बैकग्राउंड से आते हैं जहां हमारी इज्जत मान सम्मान हमारे लिए अपनी जान से भी पहले है। हम नहीं चाहते थे कि दुनिया के सामने आके बोलना कैसे जो हो चुका था हम उसको एक्सेप्ट करके आगे इतने सालों तक बढ़ ही रहे थे कि ये आदमी का कुछ नहीं हो सकता है, हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन फिर हिम्मत करके हम सामने आए। इस आदमी ने इतनी पावर यूज करके एक एक लड़की का नाम आउट कर दिया, हमारी जिंदगी बिल्कुल खतरे में डल गई। हमें एक एक पल का ये था कि कभी मरवा सकता है। तो इतना सब होने के बाद में भी ये बोल रहा है कि मैं इस्तीफा दे दूंगा तो ये घर चले जाएंगे। नहीं सर, आज भी हम क्लियर कर रहे हैं, अभी तो आपको जेल जाना पड़ेगा। आपने जो लड़कियों के साथ में हरासमेंट किया है उसकी सजा तो आपको लेनी पड़ेगी।
विनेश, आप कह रहे हैं कि अभी चाहे कुछ हो जाए जेल जाना पड़ेगा, अरेस्ट से कम कुछ नहीं। मेरे साथ बने रहिए विनेश। आ, साक्षी मलिक जो आपके साथ वहीं बैठी हैं, दूसरे कैमरा पे हैं, वो भी हमसे जुड़ रही हैं अब। साक्षी, आपने भी सुना होगा कि अब क्या बोला है आ, भाजपा के जो एम पी हैं बृजभूषण शरण ने, कह रहे हैं इस्तीफा दे देंगे अगर आप लोग उठ जाए, मानती हैं?
अच्छा देखो, मैं ये कहना चाहूंगी अभी इस्तीफे से काम नहीं चलेगा, क्योंकि आ, पहले हमारी जो मांग थी आ, वो उन्होंने पूरी नहीं की। हम इतनी ज्यादा गंदगी में घुसते ही नहीं, लेकिन अब बात बहुत आगे बढ़ चुकी है। अभी मेन यही है कि <clears throat> वो अपने दोनों जगह से इस्तीफा दे और अगर वो निष्पक्ष, मतलब वो आ, बिल्कुल निर, निर्दोष निकले तो वो वापस से आ सकते हैं।
Vinesh, साक्षी मेरे साथ बने रहिए। We still have Vinesh, I believe we still have Vinesh and Bajrang. Vinesh, अभी आपको लगता है कि आपकी सुनवाई होगी? क्योंकि आपने अभी एक चीज बोल दी है कि जब तक अरेस्ट नहीं होता, F I R आज सुप्रीम कोर्ट में तय है, दिल्ली पुलिस ने बोली है, बोला है सुप्रीम कोर्ट में कि एफ I R करेंगे। अब वो पॉक्सो के तहत करते हैं तो अरेस्ट इमिनेंट है, पर अगर नहीं करते हैं, क्योंकि उसी को आपका डर है, आपको डर है कि एफ I R week होगी, उसमें पॉक्सो सेक्शन नहीं लगेगा और अरेस्ट नहीं होगा।
थोड़ा सा एक उम्मीद और आस बंधी है आज, जो हम लड़ाई लड़ रहे थे, थोड़ा सा एक बोलते हैं ना कि आस का एक कदम बढ़ा है हमारा न्याय की तरफ में। और हमें न्यायपालिका पे पूरा भरोसा है। सुप्रीम कोर्ट जो भी आदेश दे रहा है, लग रहा है कि हाँ हो जाएगा, लेकिन फिर भी हमें अभी भी दिल्ली पुलिस पे पूरा भरोसा नहीं है, पूरा क्या बिल्कुल ही भरोसा नहीं है, क्योंकि उन्होंने भरोसा खुद से तोड़ा है। छह दिन से हम बैठे हैं, एफ I R भी हमारी दर्ज नहीं की। कोई नॉर्मल आदमी भी जाता है ना, उसका भी एफ I R लिया जाता है, वो भी कोई एक महिला खिलाड़ी, एक महिला भी अगर जाए तो। हमने सात महिला खिलाड़ियों ने जैसे जाके उधर एफ I R दर्ज करने के लिए कंप्लेंट्स दिया था, तो एक एफ I R भी दर्ज नहीं की गई हमारी। तो ना तो उन्होंने खिलाड़ी होने के नाते तो उन्होंने रिस्पेक्ट किया ही नहीं हमारा, एक नॉर्मल हिंदुस्तान का इंसान होने के अलावा मतलब उसका भी उन्होंने सम्मान नहीं रखा। तो वही दिल्ली पुलिस पे बिल्कुल भी भरोसा नहीं है अभी हमें, क्योंकि वो भी देखते हैं कितनी धाराएं उनके ऊपर लगाते हैं, कहीं वो लूप लूज एफ I R तो नहीं करते हैं। तो वो आने वाले दिनों में हमें पता चलेगा कि कितना न्याय हमें वो दे सकते हैं, दिल्ली पुलिस की इस तरफ जांच को लेके जाएगी।
विनेश, आप कह रही हैं सिस्टम से आपका भरोसा उठ चुका है, दिल्ली पुलिस पे भरोसा नहीं है, न्यायपालिका पे भरोसा है, जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उन पे भरोसा है। पर आपने बृजभूषण शरण को सुना था विनेश, और मैं ये पूछूंगी क्योंकि उन्होंने ये सवाल उठाया है कि आपके पास प्रूफ क्या है। उन्होंने हमसे बात की है थोड़ी देर पहले कि आप लोगों के पास प्रूफ क्या है। अभी दिल्ली पुलिस एफ I R के पहले ये भी कह सकती है कि जांच के तहत पॉक्सो बैठता नहीं है, तो जो आप लूज एफ I R की बात कर रहे हैं वो लूज एफ I R हो सकती है, क्योंकि प्रूफ पे बात आ जाती है। विनेश,
देखिए मैम, तीन महीने का जो टाइम था, पहले तो उन्होंने टाइम ही ज्यादा ले लिया, उन्होंने फोर वीक्स का बोला था हमें स्टार्टिंग में, और जब कमेटी बनाने के टाइम पे जब बात हुई थी तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री ने ये भी बोला था कि अगर हमें कुछ भी अगर हमें मिलता है इस जांच में तो हम खुद एफ I R करेंगे। तो उस चीज पे हम एग्री हुए थे, ना कि सिर्फ कमेटी जो भी आ, काम करेगी उसके ऊपर नहीं हुए थे हम।
और जब जब कमेटी ने हमें ईमेल किया कि आपको आना है बयान दर्ज करवाने के लिए, हम सब एथलीट गए हैं, कम से कम चौदह पंद्रह लड़कियों ने वहां जाके अपनी आप बीती सुनाई थी। और फिर उसके बाद में जब कमेटी के ही लोग सोर्सेज बन के मीडिया में बयान देने लग गए कि किसी भी लड़की ने बयान नहीं दिया, कोई भी लड़की सामने नहीं आई, तो वो दिल को तोड़ रहा था। मतलब कि इतना गलत भी है, कैसे कर सकते हैं। हम जा रहे हैं, हम एक एक बात बता रहे हैं, जितने प्रूफ हैं वो हम देने की कोशिश कर रहे हैं, फिर भी बिल्कुल उनको ब्रजभूषण को बचाने की कोशिश हो रही है। तो वहां से हमें कमेटी के ऊपर मतलब हमारा विश्वास डगमगाने लगा था कि ये लोग हमें नहीं लगता कि हमारे साथ में बिल्कुल भी न्याय करेंगे।